नमस्कार मित्रों मित्रों आज विशेष उपाय में हम चर्चा करेंगे जिन जातकों का कोशिश करने पर भी अपना घर नहीं बन पाता, अपने घर का सपना पूरा नहीं हो पाता, उनके लिए विशेष उपाय शनि महाराज की कृपा प्राप्त करें और आपका मकान अवश्य ही कुछ ही समय में बन जाएगा। करना क्या है? एक वृक्ष होता है मित्रों, शमी का वृक्ष, शमी जिसे कि खेजड़ी भी कहा जाता है। उत्तर भारत में विशेषकर राजस्थान, पंजाब में इस पेड़ की पूजा की जाती है। इसे बहुत ही शुभ वृक्ष माना जाता है। ये वृक्ष शनि देव की विशेष वनस्पति के अंदर आता है। इनकी कृपा इस वृक्ष पर असीम बरसती रहती है, इसलिए शमी का पेड़ कहीं भी आपको मिल जाए तो उपाय की शुरुआत वहीं से करनी है आपको। सबसे पहले विशेष समय आपको चुनना है शाम का। शाम के समय जब संध्या हो, गोधूली का समय हो, उस समय एक दीपक बनाएं जो कि गेहूं के आटे का बना सकते हैं आप, जिसके चार मुख हों, चार मुंह वाला दीवा बनाएं, दिया बनाएं और काले रंग की बत्तियां उसमें सजा दें और सरसों का तेल उसमें भर लें। किसी प्लेट में या किसी पत्तल में रख करके आपको उसे ले जाना है शमी वृक्ष, खेजड़ी के वृक्ष के नीचे, और उस दीपक को आपने जलाना है। जला करके प्रार्थना करनी है कि हे शनिदेव, आपकी कृपा का हो जाए, मेरा मकान, मेरा घर जो काफ़ी समय से नहीं बन रहा वो बन जाए। ऐसी कृपा आप पर बरसेगी। 27 शनिवार ये उपाय करें। जो दिया आपने जलाया, जब वो पूरा जल जाए, बंद हो जाए, तो उसको उठा करके पानी में प्रवाहित कर दें। बस ये उपाय है।
इससे आपके व्यापार में भी तरक्की मिलती है, शनि देव की कृपा मिलती है। शनि की महादशा में भी किया जा सकता है और शनि की साढ़े साती और ढैये में भी इसका बहुत अच्छा प्रयोग हमने देखा है। तो शमी वृक्ष जो कि पवित्र वृक्ष है शनिदेव का, उसकी कृपया प्राप्त करें और अपने मकान का सपना पूरा करें। धन्यवाद। जय माता।